हेलो गाईज, वेलकम बैक टो मैं चैनल प्लस माइनस मैट्स और आज का कुश्चन है डिटर्माइन दा एपी हूस थार्ड टर्म इस सिक्स्टीन एंड सेवन्थ टर्म एक्सीट्स दा फिफ्थ टर्म बाइ ट्वेल्फ तो हमें एक एपी फॉर्म करनी है जिसकी थार्ड टर्म है सिक्स्टीन और जो उसकी सेवन्थ टर्म है वो उसकी फिफ्थ टर्म से ट्वेल्फ जादा है तो इसमें ना तो हमें A गिवन है और ना ही common difference तो सबसे पहले वो निकालेंगे जो चीज़े गिवन है उसके basis पे थार्ड टर्म 16 है यानि कि A3 हो जाएगा 16 A3 को हम A प्लस 2D भी लिख सकते हैं A प्लस 2D की वल्ले हो जाएगी 16 यह equation first बन जाएगी अब है 7th term 5th term से 12 जाएगा है तो मतलब A7 A5 प्लस 12 है A7 यह A5 इदर चला जाएगा तो माइनस हो जाएगा माइनस A5 is equal to 12 A7 को हम लिख सकते हैं A प्लस 6D माइनस A5 को लिख सकते हैं A प्लस 4D is equal to 12 A प्लस 6D माइनस A माइनस प्लस माइनस 4D is equal to 12 प्लस A से माइनस A cancel out हो जाएगा 6D माइनस 4D हो जाएगा 2D is equal to 12 D की वैल्ले आजाएगी 12 अपॉन 2 2, 6 है 12 तो मतलब D की वैल्ले हमारी निकल गई 6 common difference 6 निकल गया अब इस D की वैल्ले को equation first में put करेंगे A प्लस 2D is equal to 16 है A प्लस 2 इंटू D की वैल्ले 6 is equal to 16 A प्लस 2 6 है 12 is equal to 16 A is equal to A plus 12 विदर चला जाएगा तो माइनस हो जाएगा A is equal to 16 माइनस 12 A की वैल्ले आजाएगी 4 अब हमारी A की वैल्ले निकल गए और D की वैल्ले निकल गए A P बना लेता है A P का फॉर्मल होता है A, A plus D, A plus 2D and so on तो A P हमारी बन जाएगी A की वैल्ले हो जाएगी 4 A plus D यान की 4 plus 6 10 हो जाएगा A plus 2D यान की 14 and so on तो होफ़ुली आपको कुश्चन समझा गयो अगर वीडियो पसंद आईए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले Thanks for watching